सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। देखिएगा शाम के सात बज चुके हैं, हम लाइव आ चुके हैं। फटाफट सभी कैडेट जल्दी से लाइव आ जाए और चार्ट बॉक्स में बता दो आज की क्लास में कौन कौन प्रेजेंट है। तो आज हम 2020 का C Certificate का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर डिस्कस करने वाले, तो सभी कैडेट जल्दी से आ जाए, ठीक है। अगर आप इस साल C Certificate का Exam देने वाले हो या चाहे जिस भी साल आप एनसीसी का C Certificate का Exam देने वाले हो, तो आपको एक बेसिक आइडिया मिल जाएगी कि 2020 में C Certificate के Exam में क्या-क्या क्वेश्चन पूछे थे। तो आज की इसलिए एक बहुत बड़ी क्लास होने वाली है, आज की एक मास्टर क्लास होने वाली है। तो सभी कैडेट जल्दी से लाइव आ जाए और चार्ट बॉक्स में बता दो कि आज की क्लास में कौन-कौन प्रेजेंट है। एवरीवन फटाफट जल्दी से रिस्पॉन्ड करो मुझे, जल्दी हम क्लास को स्टार्ट करेंगे। और एक बात मैं आप सभी को बता दूं, ये क्लास बहुत लंबी चलने वाली है और आप सभी कैडेट्स अपने पास एक पेन और नोटबुक लेके बैठ जाए और जो भी मैं पढ़ाऊंगा आप सभी को उसको आप सभी के नोटबुक में उसे लिख लेना है, ठीक है। तो याद रखिए एक पेन और एक नोटबुक लेके जरूर बैठ जाए, ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि ऐसी की ऐसी क्वेश्चन आपके Exam में पूछे जाए। अभी तो 2021 चल रहा है, हो सकता है कि यही क्वेश्चन आपके Exam में पूछे जाए। तो 2020 का ये ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है। सिर्फ मैं नाम नहीं ले सकता हूँ कि ये पेपर कहाँ का है, आप सभी ने थंबनेल पे तो देखा ही होगा कि ये पेपर कहाँ का है, ठीक है। ऐसे अलाउ नहीं होता है नाम लेके बोलना, इसलिए मैं नाम नहीं ले सकता हूँ कि ये पेपर कहाँ का है, ये नहीं बता सकता हूँ। आपने अगर थंबनेल पे देखा है तो बहुत बढ़िया है, अगर आपने कल वाली क्लास में अगर सुना है तो आपको भी पता चल जाएगा कि ये पेपर कहाँ का है, ठीक है। तो एवरीवन सभी कैडेट जल्दी से आ जाओ, बिल्कुल आज की क्लास बिल्कुल जोश के साथ सभी को देखनी है। बहुत सारे कैडेट का जो Exam है अभी आने वाला है, अभी आने फोर जुलाई, फोर जुलाई 2021, 4 जुलाई 2021 को बहुत सारे कैडेट का C Certificate का Exam है। तो भैया ये जो क्वेश्चन पेपर है आप देख सकते हो, C certificate examination answer sheet, ठीक है। ये एक ऑफिशियली आंसर शीट है, ठीक है। ये एक ऑफिशियली आंसर शीट है एनसीसी डायरेक्टरेट, यहाँ पे डायरेक्टरेट का नाम है वो मैंने हाइड किया हुआ है क्योंकि वो अलाउ नहीं होता है। और कॉमन सिलेबस 2020-20, तो 2020 का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है। एक कैडेट ने हमें इसकी फोटोकॉपी पीडीएफ भेजा है, तो इसी को ही हम आज डिस्कस करेंगे। और टोटल मार्क कितने होंगे, तो टोटल मार्क होंगे 245, 245 मार्क का हम डिस्कस करेंगे। तो आप सभी को पता है कि कॉमन सिलेबस आज के इस वीडियो में हम 245 मार्क के ऊपर पूरा डिस्कस करेंगे, पूरा का पूरा कॉमन सिलेबस हम समझने वाले हैं आज की इस क्लास में, ठीक है। कल वाली जो क्लास होगी उसमें हम स्पेशलाइज्ड सिलेबस के बारे में जानेंगे। स्पेशलाइज्ड सिलेबस 105 मार्क का होता है, तो वो कल वाली क्लास में देखेंगे। आज की क्लास में 245 मार्क के ऊपर हम देखने वाले कॉमन सिलेबस के बारे में। तो सभी कैडेट्स आ जाओ, आप सभी के सामने बिल्कुल पेपर रखा हुआ है, ठीक है। हो सकता है कि यही क्वेश्चन 2020 में तो ये क्वेश्चन आए थे आपके Exam में, कि हो, ऐसा तो हो सकता है ना 2020 में कुछ क्वेश्चन आए तो इनमें से आधे क्वेश्चन आपके 2021 में आ जाए, या मान लो कम से कम 50 परसेंट ना, कम से कम 25 परसेंट भी क्वेश्चन अगर आपके Exam में इन पेपर में के अगर आते हैं तो आपको कितना फायदा मिलेगा, ठीक है। तो इसीलिए वीडियो लास्ट तक देखे, सभी कैडेट्स वीडियो को लास्ट तक देखना है। चलिए थोड़ा सा पहले हम बात कर लेते हैं कि कौन कौन आज की क्लास में प्रेजेंट है। आई थिंक सभी को नोटिफिकेशन तो मिल चुका होगा। ओके, वेरी गुड एवरीवन, सभी कैडेट्स तो आ चुके हैं live. Yogesh, Mamta, Prince, Kalipada, Bhagyashree, cadet Krishna, Rohit, Ranjana Nigam, Dalvi, okay, Dhawal Solanki Gujarat का हो चुका है, रीना, रोहित, कैडेट कृष्णा, अखिलेश, ए के राजा, मुकेश, राकेश, ठीक है एवरीवन। चलिए बिल्कुल शिवांगी, चलिए तो आज का क्लास हम स्टार्ट करते हैं। गजेंद्र एवरीवन, सभी का स्वागत है। अखिलेश, चलिए योगेश तिवारी। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा जो पहला टॉपिक होता है पेपर वन, जिसको हम कहते हैं ड्रिल। तो ड्रिल के ऊपर आपके Exam में कितने मार्क्स के लिए क्वेश्चन पूछे जाते हैं, याद रखिएगा C Certificate के Exam में ड्रिल के ऊपर 10 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप सभी क्वेश्चन के ऊपर तो ध्यान देंगे और साथ में आप सभी मार्क्स के ऊपर भी ध्यान देंगे, ताकि आपको बेसिक आइडिया आ जाएगी कि ये जो क्वेश्चन है वो कितने मार्क के लिए 2020 के Exam में पूछा था। साथ में मार्क्स के ऊपर भी आप सभी को फोकस करना है, ठीक है। चलिए तो रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, सबसे पहला क्वेश्चन है वर्ड्स ऑफ कमांड के प्रकार। तो ये फिल इन द ब्लैंक्स वाला क्वेश्चन था, तो वर्ड्स ऑफ कमांड यहाँ पे रिक्त स्थान आपको भरना था, तो इसमें सही आंसर होगा दो, ठीक है। वर्ड्स ऑफ कमांड कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के होते हैं। चलिए उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है कि आराम से वर्ड्स ऑफ कमांड, शरीर शरीर को आराम की स्थिति में लाने के लिए शब्द का कमांड दिया जाता है। तो शरीर को आराम की स्थिति में लाने के लिए कौन सा कमांड दिया जाता है, तो आराम से का कौन सा कमांड दिया जाता है, आराम से, ठीक है। चलिए बात करेंगे अगला क्वेश्चन, तेज चाल में, याद रखिएगा तेज चाल में कदम की लंबाई कितना इंच होती है, तो तेज चाल में कदम की लंबाई कितना इंच होती है, तो 30 इंच होती है, इस बात को याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ से बड़े क्वेश्चन हमारे स्टार्ट होंगे, जो कि दो मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। कमांड शब्द में दो अलग अलग हिस्से क्या है, ठीक है। तो कमांड शब्द के दो अलग अलग हिस्से क्या है, तो इसमें एक होता है भैया एक क्वेश्चनरी, एक चेतावनी, या एक होता है कार्यकारी, ठीक है। इन्हें इस तरीके से क्वेश्चन पूछना था कि वर्ड्स ऑफ कमांड के भाग लिखो या वर्ड्स ऑफ कमांड के प्रकार लिखो, इस तरीके से उन्हें क्वेश्चन पूछना था। लेकिन कमांड शब्द में दो अलग अलग हिस्से क्या है, इस तरीके से उन्होंने क्वेश्चन पूछा है। तो एक है चेतावनी, दूसरा है कार्यकारी, ठीक है। चलिए बात करेंगे अगला क्वेश्चन।
चलिए राकेश पासवान, आप ज्यादा ही थोड़ा ज्यादा बोलना आप सीख गए हो, तो कल से आप क्लास में नहीं आ पाओगे, ठीक है। राकेश पासवान, कल से क्लास नहीं आ पाओगे आप, थोड़ा सा ज्यादा बोलना आप सीख गए हो। मैं कल भी आपको तो देखा था कि जरा ज्यादा ही बोलते हो आप, ठीक है, तो कल से नहीं आ पाओगे क्लास में। ओके चलिए बात करेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many types of drill, तो ड्रिल के कितने प्रकार है, ठीक है, how many types of drill, तो ड्रिल के कितने प्रकार है, तो ये भी क्वेश्चन पूछा है दो मार्क के लिए। तो ड्रिल के कितने प्रकार है, तो दो प्रकार है, एक होता है ओपन ड्रिल, दूसरा होता है क्लोज ड्रिल, जो कि दो मार्क के लिए इतने छोटे छोटे क्वेश्चन 2020 में दो मार्क के लिए पूछे थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन होता है हमारा सही और गलत का, ठीक है, सही और गलत आप सभी को बताना है। फर्स्ट क्वेश्चन, सलामी शस्त्र नायब सूबेदार से लेकर कप्तान तक दिया जाता है, तो सलामी शस्त्र नायब सूबेदार से लेकर कप्तान तक दिया जाता है, सही या गलत है, तो ये हो जाएगा फॉल्स, गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो अगला क्वेश्चन है, निरीक्षण हमेशा खुली लाइन में होता है। क्वेश्चन नंबर टू, निरीक्षण हमेशा खुली लाइन में होता है, तो बिल्कुल सही है, निरीक्षण हमेशा खुली लाइन में होता है, ये है ट्रू, ठीक है। तो जनरल सैल्यूट मेजर जनरल से लेके किसे दिया जाता है, मेजर जनरल की ऊपर की रैंक वालों को जनरल सैल्यूट दिया जाता है, ठीक है, मेजर जनरल के ऊपर की रैंक वालों को यह जनरल सैल्यूट दिया जाता है, इसीलिए यह फॉल्स होगा। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन है, पीछे मुड़ कमांड बाएं पैर पर दिया जाता है, पीछे मुड़ कमांड बाएं पैर पर दिया जाता है, सही या गलत है, तो ये भी हो जाएगा सही, ठीक है, ट्रू हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन सभी याद रखेंगे क्योंकि ये 2020 में आए वाले क्वेश्चन है, सी सर्टिफिकेट की बात हो रही है, ठीक है, तो हो सकता है कि क्यों ना यही क्वेश्चन आपके Exam में रिपीट भी हो जाएंगे, इसीलिए एक एक क्वेश्चन अपने नोटबुक पे लिख के रखो। चलिए उसके बाद में वेपन ट्रेनिंग पार्ट टू होता है हमारा, वेपन ट्रेनिंग शस्त्र प्रशिक्षण। वेपन ट्रेनिंग के ऊपर भी हमेशा 10 मार्क के लिए सी सर्टिफिकेट के Exam में पूछा जाता है। तो इसमें सबसे पहले क्वेश्चन उन्होंने पूछा है, राइफल की सफाई करने में उपयोग आने वाली किन्हीं दो वस्तुओं के नाम लिखो, ठीक है। राइफल को सफाई में यूज करने वाले, तो राइफल को साफ सफाई करने के लिए कौन कौन सी वस्तुएं आवश्यक है, तो इसमें दो पूछा है उन्होंने, लेकिन यहाँ पे आंसर शीट पे भी चार बताया है। पुल थ्रू वायर गेज, ठीक है, पुल थ्रू वायर गेज, तेल, फ्लैनेल या चिंदी सफाई के लिए, और फ्लैनेल जो है वो तेल लगाने के लिए, ठीक है। तो ये राइफल को साफ करने के लिए वस्तुएं हैं जो कि आवश्यक है, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें राइफल को साफ करने के लिए, लेकिन इन्होंने दो पूछा है इसीलिए आप याद रखिए। चलिए अगला क्वेश्चन, फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, ठीक है। फिर से रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, साथ में इधर मार्क्स के ऊपर भी आप सभी कैडेट्स ध्यान रखेंगे। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। पहला क्वेश्चन है, ट्रिगर अलग प्रकार के दबाव है। तो ट्रिगर कितने प्रकार के दबाव होते हैं? तो दो प्रकार के अलग दबाव है, ठीक है। चलिए उसके बाद में अगला क्वेश्चन है, राइफल पॉइंट टू डिलक्स की लंबाई। तो डिलक्स राइफल की लंबाई कितनी होती है? तो 43 इंच होती है, आप सभी को पता है। अगला क्वेश्चन है, इंसास का पूरा नाम लिखो, ठीक है। इंसास राइफल का पूरा नाम लिखना है, तो क्या होगा? इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम, याद रखिएगा इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, लिम्बर अप। तो लिम्बर अप, लिम्बर अप से आप क्या समझते हो, जो कि दो मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए आशीष, पंकज, रंजना, भाग्यश्री। चलिए तो इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम, रिजू इंडिया नेशनल आर्म सिस्टम। तो ये ऑफिशियली आंसर शीट है। ऑफिशियली आंसर शीट में इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम दिखाई देगा। मैंने कई जगह पे पढ़ा है, तो इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम ही है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये कुछ मैंने बनाने वाली नहीं है, ये ऑफिशियली आंसर शीट है, ठीक है। और ऑफिशियली आंसर शीट में गलत नहीं होता है, याद रखेंगे सभी। अगला क्वेश्चन, लिम्बर अप से आप क्या समझते हो? तो फायर करने की पोजीशन में जाए, शिस्त ले और आंख, दिमाग और टारगेट में तालमेल बनाए, अगले आदेश का इंतजार करे, उसे लिम्बर अप कहते हैं, ठीक है। फायर करने की पोजीशन में जाए, शिस्त ले और आंख, दिमाग और टारगेट के तालमेल बनाए, अगले आदेश का इंतजार करे, उसी प्रोसीजर को लिम्बर अप कहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अगर मैं बता दूं, जब भी एक राउंड फायर करने से पहले, ठीक है, जब भी राउंड फायर करने से पहले जब हम एक राउंड फायर करते हैं तो उसी को ही हम लिम्बर अप की कार्यवाही कहते हैं, ठीक है। जिससे क्या होता है कि आपकी आंखों में, आपके दिमाग की नसों में एक क्या होता है, एक कोऑर्डिनेशन बनता है, तो इसीलिए लिम्बर अप की कार्यवाही कराई जाती है फायरिंग रेंज पे। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन है, सही या गलत। फिर से सही या गलत आ चुका है, जो कि तीन मार्क के लिए पूछा है। तो राइफल पॉइंट टू डिलक्स की मैगजीन क्षमता दस राउंड की होती है, सही या गलत है, ठीक है। Deluxe rifle point two deluxe rifle की मैगजीन कैपेसिटी। चलिए चलिए एवरीवन, तो क्या होगा? तो ये होगा फॉल्स। इसका सही जवाब क्या होगा? पांच राउंड, ठीक है। चलिए उसके बाद में पॉइंट टू टू की प्रभावी क्षमता, effective range, point two two rifle की कारगर रेंज कितनी होती है? तो बिल्कुल 25 यार्ड होती है, बिल्कुल सही है, इसलिए ये स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगा। अच्छे निशाना के चार मूल आवश्यकताएं, अच्छे निशाने की चार मूल आवश्यकताएं, सही या गलत है? तो ये क्या है? फॉल्स है। तो कितनी है आ, मूल आवश्यकता है? तीन है, ठीक है, याद रखेंगे ये। तो इन्होंने चार बताया इसलिए गलत होगा ये।
अगला क्वेश्चन, अगला पार्ट आता है हमारा मिसलेनियस का, ठीक है। मिसलेनियस का एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है मिसलेनियस। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा बनेंगे नेशनल इंटीग्रेशन एंड अवेयरनेस के ऊपर, ठीक है। तो जो कि 30 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आ, पहला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय एकीकरण कैंप के दौरान क्या क्या प्रोग्राम और प्रतियोगिताएं की जाती है, ठीक है। जब आपका एनआईसी कैंप होता है, एनआईसी नेशनल इंटीग्रेशन कैंप, ठीक है, तो एनआईसी कैंप के दौरान क्या क्या एक्टिविटीज या क्या क्या कॉम्पिटिशन्स या क्या क्या प्रोग्राम्स अरेंज किए जाते हैं, ठीक है, क्या क्या प्रोग्राम्स कंडक्ट किए जाते हैं कंपटीशन में, कल्चरल प्रोग्राम्स है, अवेयरनेस प्रोग्राम है, क्विज कंपटीशन है, डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ नेशनल यूनिटी है, ठीक है, नेशनल यूनिटी, और साथ में देखिए आपका जो डांसिंग का चलता है तो इसी में आ जाएगा कल्चरल में, ठीक है, डिबेट कंपटीशन है, ये अलग अलग तरह की कॉम्पिटिशन्स जो है आप सभी को, साथ में ग्रुप डिस्कशन है, ठीक है, तो ये सारी एक्टिविटीज आपको एनआईसी कैंप में कराई जाती है और साथ में अलग अलग तरह की रैलियां, मतलब कि अवेयरनेस प्रोग्राम में वो सारी आ जाएगी, ठीक है, तो ये कराई जाती है, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा था, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी भी देश के लिए, क्वेश्चन नंबर दस, किसी भी देश की प्रगति के लिए राष्ट्रीय एकीकरण महत्वपूर्ण क्यों है, ठीक है, किसी भी देश की प्रगति के लिए राष्ट्रीय एकीकरण क्यों महत्वपूर्ण है, तो सबसे इंपॉर्टेंट जो कि दस मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है, याद रखिए, ठीक है। चलिए आज मैंने ना लाइट ऑफ कर दी है और साथ में फैन भी बंद कर दिया है, ठीक है, नहीं तो फैन का आवाज यहाँ पे आ जाएगा और साथ में इतनी ज्यादा गर्मी हो रही है, ठीक है, तो मैं पूरा भीग गया हूँ अभी पंद्रह बीस मिनट में ही मैं भीग गया हूँ, ठीक है, क्योंकि बहुत ज्यादा इतनी बारिश आने वाली है आज। सर साफ कोनी दिखाई दे रहा है, अच्छा तो आप वीडियो की क्वालिटी बढ़ाओ, आपको साफ दिखाई देगा, ठीक है। गेमिंग फ्री फायर बिल्कुल बी सर्टिफिकेट का भी बताएंगे, टेंशन ना लो। सपना, तेजू, वर्षा, करण। चलिए अगला क्वेश्चन, ठीक है, वीडियो की क्वालिटी बढ़ावे आप थोड़ा सा उसको ओरिजेंटल में देखो, ठीक है, अगर आप इस तरीके से देखोगे तो आपको छोटा दिखाई देगा, आप ऐसे करके देखो, ठीक है, ऐसे करके अगर देखोगे तो आपको अच्छे से दिखाई देगा। सर एसी लगवा दो, महेंद्र सेन भाई एसी लगवा दो। चलिए लगवाएंगे लगवाएंगे, अभी नहीं, पाँच छह साल बाद लगवाएंगे एसी, ठीक है। चलिए सोलंकी गंगानगर। चलिए अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आ, क्या है किसी भी देश की प्रगति के लिए राष्ट्रीय एकीकरण क्यों आवश्यक है या क्यों महत्वपूर्ण है, तो इसमें कुछ पॉइंट्स लिखेंगे, जैसे कि देश की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता अखंडता को बनाना, शांति और सौहार्द बनाए रखना किसी भी देश में, देश की प्रगति और विकास के लिए, गरीबी और असाक्षरता को हटाने के लिए, आंतरिक सुरक्षा व कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए, सांस्कृतिक और धार्मिक विकास के लिए, आर्थिक और औद्योगिक विकास के लिए, विदेशी निवेशकों को आकर्षित करना तथा आयात और निर्यात को बढ़ावा देना और तकनीकी जानकारी के आदान प्रदान के लिए, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स हम लिखेंगे जो कि 10 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है। तो ये ये हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है आपके Exam में, ठीक है। किसी भी देश के विकास के लिए राष्ट्रीय एकीकरण क्यों आवश्यक है, राष्ट्रीय एकता क्यों आवश्यक है, ये हर साल Exam में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो सभी कैडेट्स याद रखेंगे क्वेश्चन। तो ये 2020 में आए वाले सभी क्वेश्चन है। चलिए उसके बाद बात करते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है कि भारतीय सेना में दिए जाने वाले कोई पांच वीरता पुरस्कार के नाम लिखना है। भारतीय सेना में दिए जाने वाले, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है। तो इसमें हम क्या लिख सकते हैं? परमवीर चक्र है, महावीर चक्र है, वीर चक्र, शौर्य चक्र, अशोक चक्र, सेना, वायुसेना, नौसेना मेडल, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्या है? तो ये वीरता पुरस्कार है जो कि भारतीय सेना में दिए जाते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि आज पेपर हमें बहुत बड़ा पेपर है और पेपर को पूरा सॉल्व भी करना है, ठीक है। चलिए राष्ट्र निर्माण में युवा पीढ़ी एनसीसी कैडेट कैसे योगदान दे सकते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप सभी एनसीसी कैडेट राष्ट्र निर्माण में आप अपना योगदान कैसे दे सकते हो, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन आपके Exam में पूछा गया है। तो इसमें हम क्या पॉइंट्स लिखेंगे? प्रौढ़ शिक्षा में मदद कर सकते हैं हम, एनसीसी कैडेट प्रौढ़ शिक्षा में मदद कर सकते हैं, सामाजिक सेवा में अपना योगदान दे सकते हैं, राष्ट्रीय भाषा को बढ़ावा दे सकते हैं, सभी नागरिकों से समान बर्ताव कर सकते हैं, सभी का सभी का सम्मान कर सकते हैं, सभी के साथ रिस्पेक्ट से बात कर सकते हैं, ठीक है, सभी धार्मिक स्थलों की इज्जत कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट्स, ये बातें अगर हम करेंगे तो हम यकीनन अपना जो योगदान है, अपना जो कंट्रीब्यूशन है, हम जो है नेशनल बिल्डिंग के लिए, नेशन बिल्डिंग के लिए हम अपना कंट्रीब्यूशन जरूर देंगे, ठीक है। इन बातों के ऊपर हमें ध्यान देना है। तो अगर ये चीजें हम कर रहे हैं तो हम अपना योगदान जो है एनसीसी कैडेट के नाते हम अपना योगदान राष्ट्र निर्माण के हित में हम दे सकते हैं, ठीक है। चलिए रिजू वेरी गुड। चलिए अगला क्वेश्चन, सभी बहुत कम कैडेट है। रोहित रंगीला बिहार और झारखंड का ऑब्जेक्टिव था, ठीक है। मंजीत राम राम। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय एकता को विघटित करने वाले किन्हीं पांच तत्वों के नाम लिखो। राष्ट्रीय एकता को विघटित करने वाले किन्हीं पांच तत्वों के नाम लिखो, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। तो इसमें क्या पॉइंट्स आएंगे? सांप्रदायिकता, भाषावाद, क्षेत्रीयता की भावना, जातिवाद, राजनीतिक दल, आर्थिक असमानता और विदेशी तत्व, ठीक है। अगर आप इंग्लिश मीडियम वाले हो तो यहाँ से भी पढ़ सकते हो, ठीक है। तो राष्ट्रीय एकता को विघटित करने वाले किन्हीं पांच तत्वों के नाम लिखना है जो कि सांप्रदायिकता है, भाषावादी, क्षेत्रीयता की भावना, जातिवाद, राजनीतिक दल, आर्थिक असमानता और विदेशी तत्व, ठीक है। ये सारे के सारे क्या है, तो ये राष्ट्रीय एकता को विघटित करने वाले तत्व है, ठीक है, जो पांच मार्क के लिए आपके Exam में पूछा गया है 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो नेक्स्ट हमारा पार्ट आता है पर्सनालिटी डेवलपमेंट एंड लीडरशिप, ठीक है। लीडरशिप के ऊपर आप सभी को पता है सत्तर मार्क के लिए क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है व्यक्तित्व के विकास में एनसीसी का क्या योगदान है, ठीक है। व्यक्तित्व विकास के लिए एनसीसी का क्या योगदान है, जो कि दस मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है आपके Exam में। चलिए, तो इसमें क्या आंसर लिखेंगे, सेल्फ अवेयरनेस, आत्म जागरूकता, सहानुभूति, गहन सोच, रचनात्मक सोच, समस्याओं को सुलझाने का कौशल्य, निर्णय लेना, पारस्परिक संबंध, ठीक है, effective communication, coping with state, coping with emotions, ठीक है, भावनाओं पर नियंत्रण, तनाव पर नियंत्रण, ठीक है, और अब प्रभावी अभिव्यक्ति। तो ये सारे पॉइंट्स आप याद रख सकते हो, ठीक है। भावनाओं पर ना बहना और एक है कॉपिंग विथ स्ट्रेस, ठीक है, तनाव पर नियंत्रण। तो ये सारे पॉइंट्स हम याद रखेंगे। व्यक्तित्व विकास में एनसीसी का योगदान, ठीक है, सभी कैडेट्स याद रखिए, व्यक्तित्व विकास में एनसीसी का योगदान। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या बात है, पूरा आज इतनी बारिश आने वाली है, आज बहुत पसीना आ रहा है, बहुत गर्मी बहुत हो रही है आज, बहुत बारिश आने वाली है, क्या बताएं। मैं तो क्लास ले, ऐसा लग रहा है कि क्लास बीच में से बंद किया जाए। चलिए, लेकिन आप सभी का Exam है अभी कुछ ही दिनों में, चार तारीख को। तो इससे पहले एक बात मैं आप सभी को बता दूं, देखिएगा, जिनकी भी पढ़ाई अभी तक नहीं हुई है उन सभी के लिए मिशन एनसी ने mission NC model question paper को लॉन्च किया है, जो कि आप देख सकते हो आपके Exam में सेम ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। लेकिन एक पेड कोर्स है, इस बात को भी याद रखिएगा, ठीक है, इसके लिए आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो B सर्टिफिकेट के कोर्स में आप सभी को टोटल आठ क्वेश्चन पेपर मिल रहे हैं। जी हाँ, ऐसे टोटल आपको आठ क्वेश्चन पेपर मिल रहे हैं, उनके आठ आंसर शीट, दो प्रैक्टिकल पेपर, छह topic wise notes, quiz test, question bank मिलने वाला है। अगर आप सभी इन सारे पेपर की अच्छे से प्रैक्टिस करके जाते हो तो मैं यकीनन बोल सकता हूँ आप आपके B और C सर्टिफिकेट के Exam में ए ग्रेड से आप पास होंगे, ठीक है। लेकिन ये सभी चीजें आप सभी को पढ़नी पड़ेगी। इसकी फीस है वन नाइनटी नाइन रुपीज। अगर आप सभी इंटरेस्टेड हो इस कोर्स को परचेस करने के लिए तो मैंने यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर दिया है, इस व्हाट्सएप पे आप सभी को हाई मिशन एनसी इस तरीके से एक मैसेज भेजना है। अगर आप सभी इस कोर्स को परचेस करना चाहते हो तो मैं यकीनन बोल सकता हूं अगर आप सभी ये सारी चीजें पढ़ लोगे ना तो आप आपके B सर्टिफिकेट के Exam में ए या बी ग्रेड से आप पास होंगे, ठीक है।
चाहे आप जिस भी साल देखो इस वीडियो को या क्लास को, तो आप ए या बी ग्रेड से आप पास होंगे, मैं यकीनन बोल सकता हूँ, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं, बहुत सारे कैडेट इस साल सी सर्टिफिकेट का Exam देने वाले हैं, तो सी सर्टिफिकेट के कोर्स में आप सभी को टोटल ऐसे दस क्वेश्चन पेपर मिल रहे हैं। जी हाँ, ऐसे दस क्वेश्चन पेपर, यानी कि आप इन दस क्वेश्चन पेपर की भी अच्छे से प्रैक्टिस करके जाओगे तो यकीनन आप आपके सी सर्टिफिकेट में आप ए ग्रेड से पास होंगे, बी ग्रेड से पास होंगे। तो इसमें आपको दस क्वेश्चन पेपर, दस आंसर शीट, दो प्रैक्टिकल पेपर, छह टॉपिक वाइज नोट्स, पीस टेस्ट और एक क्वेश्चन बैंक मिलने वाला है, जिसमें दो सौ सत्तर से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप सभी ये सारी चीजें पढ़ लेते हो तो मैं यकीनन बोल सकता हूँ आप सी सर्टिफिकेट के Exam में ए या बी ग्रेड से आप पास हो सकते हो, मैं यकीनन बोल सकता हूँ। लेकिन आप सभी को ये सारी चीजें पढ़नी पड़ेगी। तो इसकी फीस है वन नाइनटी नाइन रुपीज। अगर आप इंटरेस्टेड हो इस कोर्स को परचेज करने के लिए तो आप जो है परचेज कर सकते हो। मैंने यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर दिया है, इस व्हाट्सएप पे आप सभी को हाई MISSION NCC इस तरीके से एक मैसेज भेजना है। चलिए अब बहुत सारे बच्चों के मन में एक डाउट होता है कि सर इन मॉडल क्वेश्चन पेपर को परचेज कैसे करेंगे, पेपर हमारे पास आएंगे कैसे। तो देखिए, सबसे पहले अगर आप सभी इस क्वेश्चन पेपर को परचेज करना चाहते हो तो इस नंबर पे आप सभी को हाई MISSION NCC इस तरीके से एक व्हाट्सएप पे मैसेज भेजना है। जैसे ही आप एक मैसेज भेजोगे तो आपको MISSION NCC की तरफ से एक पेमेंट का ऑप्शन आएगा, जिसमें फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, भीम पे, व्हाट्सएप पे सारे सारे डिजिटल पेमेंट मोड्स है, इनके द्वारा आप आपका पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है तो उसका स्क्रीनशॉट निकाल के आप सभी को इसी नंबर भेज देना है। कुछ ही समय में आप सभी के क्वेश्चन पेपर, आपके आंसर शीट, आपके नोट्स, ये सारे के सारे आपको पीडीएफ फाइल में आपके व्हाट्सएप पर आएंगे। याद रखिएगा, पीडीएफ फाइल में आपके व्हाट्सएप पर आएंगे। पेपर का जो लैंग्वेज होगा वो हिंदी होगा, क्योंकि बहुत सारे हिंदी मीडियम वाले कैडेट्स है, इसलिए पेपर का लैंग्वेज हिंदी है। और पेपर जो है वो आर्मी विंग वाले कैडेट्स के लिए, ठीक है। अगर आप नेवी और एयर वाले हो तो आपको कॉमन सिलेबस मिलेगा, स्पेशलाइज नहीं मिलेगा। तो बी की फीस है वन नाइनटी नाइन, सी की फीस है वन नाइनटी नाइन रुपीज। तो मैं कुछ ऐसी हवा हवाई बातें नहीं कर रहा हूँ। बहुत सारे कैडेट ने क्वेश्चन पेपर को परचेज किया है, मॉडल क्वेश्चन पेपर को, और उन्होंने अपना Exam ए ग्रेड से, बी ग्रेड से और बहुत सारे कैडेट ने सी ग्रेड से भी अपना Exam पास कर लिया है, ठीक है। अगर आप भी अच्छे ग्रेड से पास करना चाहते हो तो यकीनन आपको इन मॉडल क्वेश्चन पेपर को परचेज करना जरूरी है। तो मैंने एक MISSION NCC का व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप में वही बच्चे ज्वाइन है जिन्होंने इस कोर्स को परचेज किया है, और जो भी मैं सुबह शाम पढ़ाता हूँ वो सारी चीजें मैं इस व्हाट्सएप ग्रुप में भेजता हूँ, ताकि इन बच्चों की प्रिपरेशन और अच्छे से हो, या जो भी नई इन्फॉर्मेशन आती है तो सबसे पहले मैं इस व्हाट्सएप ग्रुप में भेज देता हूँ, ताकि इन बच्चों की प्रिपरेशन और अच्छे से हो। अगर आप भी इस व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हो। और आज जो मैं ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर जो आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, आज या अभी जो मैं क्वेश्चन पेपर आपको दो हज़ार बीस का जो मैं अभी क्वेश्चन पेपर आप सभी को करा रहा हूँ सी सर्टिफिकेट का, ये मॉडल क्वेश्चन पेपर, ये क्वेश्चन पेपर भी आपको इस मॉडल क्वेश्चन पेपर के इस कोर्स के साथ भी आपको ये मॉडल, ये पेपर जो है दिया जाएगा, ठीक है। इन मॉडल पेपर के साथ आपको जो मैं अभी पढ़ा रहा हूँ ना, तो ये पेपर भी आपको दिया जाएगा, ठीक है। ये पेपर भी जो है आपको इन मॉडल क्वेश्चन पेपर के साथ इस कोर्स में आपको दिया जाएगा, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं अगला क्वेश्चन क्या चल रहा है भाई चार्ट बॉक्स में।
सर हमारा पंद्रह को पेपर है। आ, सोलंकी गंगानगर, भाई कहाँ का पेपर है पंद्रह को? देवरिया से। सर इंडियन आर्मी जीडी की तैयारी कराते। फोर जुलाई अश्विनी यादव, सही है सर। वर्षा मिश्रा समझ नहीं पा रहा हूँ। बीकानेर राजस्थान वालों का। चलिए बात करेंगे अगला क्वेश्चन, ठीक है। सभी कैडेट्स बता दो, सत्यम कुमार बहुत दिनों के बाद क्लास में आए हो, सत्यम क्या हुआ, रिजल्ट पास आउट हो चुके हो? सत्यम, सत्यम कुमार जल्दी से बता दो क्या रिजल्ट पास आउट हो चुके हो? अच्छा सत्यम क्या ग्रेड बना है आपका? सत्यम कुमार ग्रेड क्या बना है? सत्यम हमारा एक रेगुलर कैडेट हुआ करता था, ठीक है। सत्यम ने ऑलमोस्ट सभी वीडियोस को देखा है मेरे वाले। सत्यम कुमार क्या ग्रेड बना है आपका? सर मैं झारखंड 26 बटालियन। अच्छा ऑफलाइन पेपर ऑफलाइन होगा, पेपर ऑनलाइन नहीं होगा, ठीक है। पेपर होगा ऑफलाइन, ऑनलाइन नहीं होगा। प्रिंस चलिए सत्यम कहाँ गए हो? फोर जुलाई को होने वाला है ना सभी का। चलिए अगला क्वेश्चन बात करेंगे next question. Sir ji B grade से पास हुआ हूँ, बी का एग्जाम। अच्छा बी का बी, बी ग्रेड से पास हो ना। चलिए कंग्रेचुलेशन, आप सी की तैयारी स्टार्ट कर दो, ठीक है। चलिए जितेंद्र हिमांशु सर मेरा एग्जाम हो गया, हो गया है, ओके। चलिए जिनका भी एग्जाम बी का हुआ है वो सी की प्रैक्टिस करो, ठीक है। चलिए तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, शॉर्ट नोट्स आप सभी को लिखना है, टिप्पणी लिखना है, जो कि 15 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है। तो स्वामी विवेकानंद जी के ऊपर आप सभी को टिप्पणी लिखना है, ठीक है। तो आप सभी लिख ले स्वामी विवेकानंद के बारे में जो भी आपको पता है आप लिख लीजिएगा, ठीक है। और साथ में एक क्वेश्चन क्या पूछा है, उनके चार क्वालिटीज भी आपको लिखना है, ठीक है। उनके साथ में आपको तो उनके नाम तो लिखना है, उनके बारे में इंफॉर्मेशन तो लिखनी है, और साथ में उनके चार क्वालिटीज भी लिखना है, ठीक है। तो ये आप सभी लिख लीजिएगा, ठीक है। स्वामी विवेकानंद के बारे में आपको जो भी पता है लिख सकते हो, और उनके चार क्वालिटीज ज्ञान था, जिज्ञासु, पहल, सहानुभूति और वक्तृत्व है, ठीक है। ये चार उनके क्वालिटीज है, ठीक है। अगर आप इतना भी लिख दोगे ना तो मैं यकीनन बोल सकता हूँ पांच मार्क आपको मिल जाएंगे, ठीक है, पांच मार्क्स आपको मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन है किरण बेदी, ठीक है। तो किरण बेदी के ऊपर आप सभी को संक्षिप्त में लिखना है, ठीक है, और साथ में किरण बेदी की चार क्वालिटीज आप सभी को बताना है। तो आप नेट पे सर्च कर सकते हो या इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके आप लिख दीजिएगा। और उनके किरण बेदी मैम ने, मैम में जो है कितने चार क्वालिटीज आपको बताना है, जैसे कि व्यवहार कुशल और पहल, ज्ञान, निर्णायक और मानवीय, ठीक है। तो ये उनके चार क्वालिटीज है। उसके बाद में एम एस धोनी, महेंद्र सिंह धोनी साहब के बारे में जो है आपको संक्षिप्त में लिखना है, ठीक है, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है। इसका एक सा एक, एक बार इसका स्क्रीनशॉट भी निकाल लीजिए। और उनमें कौन कौन से चार क्वालिटीज हैं, धैर्य है उनमें, प्रतिबद्धता है, निर्णायक, लक्ष्यों को बनाए रखना, प्रेरणा और फिजिकल फिटनेस। तो ये उनके चार क्वालिटीज है, ठीक है। तो आप ये याद रख सकते हो या इसका स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन है, अनुशासन को परिभाषित करो। अब मैं इतने फास्ट क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि हमारी क्लास बहुत लंबी चलने वाली है और पूरा हमें 245 मार्क का डिस्कस करना है, टू टू फोर्टी फाइव मार्क्स का हमें पूरा क्वेश्चन पेपर डिस्कस करना है कॉमन सिलेबस का, इसलिए थोड़ा फास्ट में ले रहा हूँ। तो अनुशासन को परिभाषित करना है, डिसिप्लिन की परिभाषा लिखनी है, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है। तो अनुशासन का मतलब क्या है, तो अनुशासन का मतलब दिए हुए आदेश को इच्छा से तुरंत पालन करना, बिना किसी आदेश के भी उचित कार्यवाही करना, ठीक है। अनुशासन का मतलब दिए गए आदेश को इच्छा से तुरंत पालन करना, बिना किसी आदेश के भी उचित कार्यवाही करना, इसी को ही हम अनुशासन कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो जो कि 2020 में आपके एग्जाम में पूछा गया था। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय नागरिक के पांच मौलिक अधिकार लिखो। तो भारतीय नागरिक के पांच मौलिक अधिकार, ठीक है, तो जो कि पांच अधिकार लिख सकते हैं हम, स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, शोषण के खिलाफ अधिकार और धर्म का अधिकार, ठीक है। तो ये पांच अधिकार लिखो, पांच मार्क आपको मिल जाएंगे, ठीक है। पांच मार्क्स या पांच अधिकार आप सभी को पता होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। सिद्धांत की उद्घोषणा कौन सा कम्युनिकेशन है, तो वो ये एक तरफा संवाद है, ठीक है, एक तरफा कम्युनिकेशन है सिद्धांत की उद्घोषणा। नेक्स्ट है किसी भी क्षेत्र में खेलना वो क्षमता है, तो इसमें खेल होगा, ठीक है, तो ये समझ में नहीं आया मुझे भी। चलिए उसके बाद में स्वाभाविक कारक है जो व्यक्तित्व को प्रभावित करता है, तो इसका सही होगा भौतिक, फिजिकल, ठीक है। उसके बाद अगला है मजबूत रिश्तों के तीन प्रमुख तत्व, आत्मीयता, जिम्मेदारी और जुनून, ठीक है, तो इसका जवाब होगा जुनून या पैशन। चलिए बात करेंगे अगला, अच्छा, नेट किसका स्लो चल रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संवाद शब्दहीन संवाद कहलाता है, तो कौन सा? तो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, अवाचिक संचार जो है वह संवाद शब्दहीन संवाद है, ठीक है। चलिए, तो सही और गलत आप सभी को बताना है अभी, सही और गलत फिर से आ चुका है। प्रवृत्ति एक मानसिक स्थिति है, जैसा हम सोचते हैं वैसा ही देखते हैं, सही या गलत है? प्रवृत्ति, attitude is a mindset, the way of think and look at things. प्रवृत्ति एक मानसिक स्थिति है, जैसा हम सोचते हैं वैसा ही देखते हैं, सही या गलत है? तो बिल्कुल सही है, ट्रू है। चलिए उसके बाद शारीरिक छवि एक तरीका है जिसमें हम अपनी शारीरिक अवस्था का वर्णन करते हैं, तो बिल्कुल ये भी सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, दो या दो से अधिक संगठनों के बीच में मजबूत बंधन को आंतरिक व्यक्तिगत रिश्ता कहते हैं, ठीक है। दो या दो से अधिक संगठनों के बीच के मजबूत बंधन को आंतरिक व्यक्तिगत रिश्ता कहते हैं, तो ये क्या होगा? गलत है, फॉल्स है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, दो व्यक्तियों के बीच शारीरिक आकर्षण उसे आवेग को दर्शाता है, तो ये सही है, ट्रू हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपर्क में स्थिरता वक्तव्यों के बीच की बाधा है, तो ये होगा फॉल्स, ठीक है। ये समझ में नहीं आया है मुझे भी, ये क्वेश्चन क्या क्वेश्चन पूछा है उन्होंने। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, संवादहीनता, संवादहीनता को कम करने के कोई पांच बिंदु लिखो, ठीक है। कम्युनिकेशन गैप को रिड्यूस करने के कोई पांच आप सभी को पॉइंट्स लिखना है या पांच बिंदु लिखना है, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है। तो आगे की योजना, दू, दूसरों को योजना बनाने में शामिल करना, दूसरों द्वारा बनाई गई सलाह को सुनना, उद्देश्य के साथ बोले और विशिष्ट बने, हास्य की भावना, सहानुभूति होना, निर्णय न करना, ठीक है। तो ये सारे पांच संवादहीनता को कम करने वाले पांच बिंदु है, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। अगर आप इंग्लिश वाले हो तो आपको इंग्लिश में भी दिखाई देगा। सर हमको भी एनसीसी करना है इलाहाबाद से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, समय प्रबंधन के बुनियादी सिद्धांत लिखो। तो समय प्रबंधन के बुनियादी सिद्धांत, time management, principles of time management, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है, प्रिंसिपल्स ऑफ टाइम मैनेजमेंट, ठीक है। तो क्या बुनियाद समय प्रबंध, टाइम मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स क्या क्या है या समय प्रबंधन के बुनियादी सिद्धांत क्या है? तो समय एक निजी समय समझ को विकसित करना, समय की एक निजी समझ को विकसित करना, दीर्घकालीन लक्ष्यों को पहचाने, उच्च रिटर्न गतिविधियां, साप्ताहिक और दैनिक योजना, अपने सर्वश्रेष्ठ समय को सर्वश्रेष्ठ उपयोग करें और प्रतिबद्ध समय का उपयोग करें, ठीक है। तो ये पांच पॉइंट्स आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए।
चलिए आप सभी एक बार इसका स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए एवरीवन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि पंद्रह मार्क का क्वेश्चन है, निम्नलिखित की व्याख्या करें, ठीक है। तो आप सभी को एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है या व्याख्या लिखना है। सृजनात्मक सोच, ठीक है, क्रिटिकल थिंकिंग, क्रिएटिव थिंकिंग के बारे में आप सभी को संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, ठीक है। क्या आज की क्लास कर लिया जाए सभी एवरीवन बता दो, इतना बहुत बहुत गर्मी हो रही है आज। क्या आज की क्लास कर लिया जाए एवरीवन? क्या आज की क्लास कर लिया जाए एवरीवन बता दो सभी। ओके चलिए बिल्कुल आज की जो है कल लिया जाएगी, ठीक है। चलिए इस टॉपिक को थोड़ा सा कवर कर लेंगे, उसके बाद कल क्लास लेंगे। थोड़ा सा इस टॉपिक को कवर कर लेते हैं, उसके बाद कल बाकी जो नेक्स्ट टॉपिक होगा उसको कल सोचेंगे, ठीक है। तो सृजनात्मक सोच के ऊपर आप सभी को एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। सभी स्क्रीनशॉट निकालिया करो जल्दी से। सृजनात्मक सोच सूचना एवं अनुभव के आधार पर विवेचना करते हैं, करने को कहते हैं। यह हमारे सोच और व्यवहार को पहचानने में मदद करता है। चलिए डिसीजन मेकिंग, निर्णय क्षमता के बारे में आप सभी को संक्षिप्त में लिखना है। डिसीजन मेकिंग, निर्णय क्षमता विभिन्न विकल्पों में से हमारे अनुभव और ज्ञान के आधार पर सही विकल्प चुनाव करने की क्षमता को कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है चरित्र। अभी मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूंगा ज्यादा। चरित्र किसी व्यक्ति विशेष के सामूहिक गुणवत्ता को दर्शाता है जिसमें उसकी प्रतिष्ठा, नैतिक मूल्य और इच्छा शक्ति सम्मिलित है। चलिए तो ये याद रखिए, क्वेश्चन क्या पूछा था पंद्रह मार्क के लिए, सृजनात्मक सोच के ऊपर पांच मार्क के लिए पूछा था, डिसीजन मेकिंग के ऊपर पांच मार्क के लिए पूछा था और कैरेक्टर चरित्र के ऊपर पांच मार्क के लिए पूछा था, ठीक है। तो डिजास्टर मैनेजमेंट से कल होगा हमारा, ठीक है। तो डिजा चलो यार कल क्या कल करा जाए, चलिए अभी कर देंगे। चलो कल क्या है, चलो कल की बात जाने दो, आज ही कर लेते हैं। ओके डिजास्टर मैनेजमेंट, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है डिजास्टर मैनेजमेंट, जो कि बीस मार्क के लिए क्वेश्चन बनेंगे आपके एग्जाम में डिजास्टर मैनेजमेंट के ऊपर। तो पहला क्वेश्चन पूछा जाएगा, एनसीसी कैडेट होने के नाते आप बाढ़ में क्या मदद करोगे, ठीक है। जब भी बाढ़ आएगी आपके एरिया में तो आप एनसीसी कैडेट होने के नाते आप क्या करोगे? तो सबसे पहले तो बाढ़ में फंसे लोगों को सुरक्षित जगह पे हम पहुंचाएंगे, फिर घायलों को फर्स्ट एड प्रदान करेंगे, भोजन और पानी की व्यवस्था करेंगे, कपड़ा आदि की व्यवस्था करेंगे, ठीक है। जब भी बाढ़ आती है तो ये सारी चीजें हमें करनी है। ओके क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपदाओं का वर्गीकरण या आधार, ठीक है। आप सभी को जो कि 10 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है, याद रखिएगा जितने भी सी वाले कैडेट इस साल C Certificate का Exam देने वाले हो तो आप सभी को पता है 2020 का ओरिजिनल पेपर है ये। तो आप सभी को यहाँ पे आपदाओं के वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ डिजास्टर, तो आपदाओं के दो वर्गीकरण है, ठीक है, दो भागों में बांटा है। एक है भैया प्राकृतिक आपदा, प्राकृतिक, और दूसरा है मानव रचित, ठीक है, प्राकृतिक और मानव रचित ये दो आपदा है। तो नेचुरल डिजास्टर कौन कौन सी है, प्राकृतिक आपदा कौन कौन सी है, तो भूकंप है, चक्रवात है, सुनामी है, बाढ़ है, सूखा है, अकाल आना, ठीक है, भारी बारिश, तो ये सारी की सारी क्या है, तो चक्रवात है, सुनामी है, तो ये सारी चीजें क्या है, ये प्राकृतिक आपदा है। आ, उसके बाद मानवकृत आपदा है, एक्सीडेंट है, रोड एक्सीडेंट, रेल हवाई एक्सीडेंट, ठीक है, आ, बाढ़ है, बाढ़ नहीं आएगा इसमें, ठीक है, बाढ़ नहीं आएगा, बम विस्फोट है, अग्निकांड है, ट्रैफिक दुर्घटना है, आतंकवाद है, युद्ध है, परमाणु युद्ध, ये सारे के सारे हैं मानव रचित आपदा में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है सोशल अवेयरनेस, नेक्स्ट टॉपिक है social awareness and community development, जो कि 30 मार्क के लिए आपके Exam में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, social awareness and community development के ऊपर। तो क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है कि वृक्षारोपण से लाभ क्या है, तो बेनिफिट्स ऑफ ट्री प्लांटेशन, तो वृक्षारोपण से लाभ क्या है, जो कि 10 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है 2020 में। तो वृक्षारोपण से क्या फायदे है, तो प्रदूषण नियंत्रण में उपयोगी, भूमि कटाव को रोकना, बाढ़ नियंत्रण में उपयोगी, पर्यावरण संतुलन, फल उपलब्धता, रेगिस्तान के प्रसार में रोक, लकड़ियों की उपलब्धता, वन्य पशु नियंत्रण में उपयोगी, मानसूनी बारिश में उपयोगी, जंगली जानवरों को आवास प्रदान करना, ठीक है। तो ये 10 लाभ आप बता सकते हो वृक्षारोपण से। चलिए अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्तदान से क्या लाभ मिलता है, जो कि 5 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है, दो, 2020 में क्वेश्चन पूछा है, रक्तदान से क्या फायदे है। तो यहाँ पे देख सकते हैं रक्तदान से क्या फायदे हैं, तो शरीर में नए रक्त का संचार होता है जब भी हम ब्लड डोनेशन करते हैं, तो रक्तदान की कमी, रक्तदान से किसी का जीवन बचता है, रक्तदान का कोई विकल्प नहीं होता है। उसके बाद रक्तदान के बाद आवश्यकता पड़ने पर एक वर्ष तक रक्त का कोई भी तत्काल रक्त उपलब्ध कराया जाता है, रक्तदान महादान है, ठीक है। आप सभी को पता है कि ब्लड डोनेशन करने से क्या होता है, कितने सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। जो भी हमारे शरीर में जो भी ब्लड हम देते हैं तो तुरंत ही हमारे शरीर में एक नया ब्लड आता है, ठीक है, तो साथ में किसी की जान भी बचती है, ठीक है। तो blood donation is the life donation कहा जाता है, आप सभी को बताते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, एनसीसी कैडेट द्वारा की जाने वाली 5 प्रमुख सामाजिक गतिविधियों के नाम लिखो। क्या हो रहा है? अच्छा, नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है।
ओके, चलिए, तो एनसीसी कैडेट द्वारा की जाने वाली प्रमुख गतिविधियां कौन कौन सी है? रक्तदान शिविर है, वृक्षारोपण है, स्वच्छ भारत अभियान, जागरूकता कार्यक्रम, सिविल प्रशासन की सहायता, ठीक है। तो ये सारे के सारे एनसीसी कैडेट द्वारा की जाने वाली प्रमुख गतिविधियां जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा था। चलिए अगला क्वेश्चन है, किन्हीं पांच सामाजिक बुराइयों के नाम लिखो, सोशल इविल्स। तो फाइव सोशल इविल्स आप सभी को बताना है, जो कि ये भी पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है। तो कन्या भ्रूण हत्या, दहेज प्रथा, बाल दुर्व्यवहार, बाल दुर्व्यवहार और तस्करी, नशीली दवाओं का दुरुपयोग और तस्करी, घरेलू हिंसा, ठीक है। तो ये सारे क्या है? तो सोशल इविल से पांच सामाजिक बुराइयां हैं, याद रख सकते हो या एक, एक बार इसका स्क्रीनशॉट भी निकाल सकते हो। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है सही और गलत, ठीक है। सही और गलत जो कि पांच मार्क के लिए पूछा जाएगा, सही और गलत। एड्स से पीड़ित व्यक्ति के साथ भोजन नहीं करना चाहिए। याद रखिए क्वेश्चन क्या पूछा है, एड्स से पीड़ित व्यक्ति के साथ भोजन नहीं करना चाहिए, तो ये क्या है, गलत हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। उनके साथ अगर खाना खाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्तदान करने से शरीर में असंतुलन पैदा होता है, तो ये भी क्या है, फॉल्स है, गलत है, कोई असंतुलन पैदा नहीं होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, रक्तदान करने से मनुष्य के शरीर कमजोर होता है, तो ये भी फॉल्स है, ठीक है। क्या है, फॉल्स है। क्या है, तो ये भी फॉल्स है, कोई कमजोर नहीं होता है शरीर अगर आप ब्लड डोनेशन करते हो तो। एड्स दिवस प्रतिवर्ष एक दिसंबर को मनाया जाता है, तो ये सही है। कैंसर के मरीज को छूने से कैंसर होता है, तो ये भी क्या है, तो फॉल्स है, गलत होगा, ठीक है। अगर कैंसर के मरीज को अगर आप छूगे तो कैंसर नहीं होता है, ठीक है, तो गलत स्टेटमेंट है ये वाला। चलिए अगला क्वेश्चन, हेल्थ एंड हाइजीन। तो हेल्थ एंड हाइजीन जो कि 30 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके हेल्थ एंड हाइजीन के ऊपर। तो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा है कि सांप के काटने पर क्या करना चाहिए। तो जब भी किसी को सांप काटता है तो क्या करना चाहिए, 2020 में आए वाले क्वेश्चन है, याद रखेंगे सभी। तो सांप को सांप काटने के बाद क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले तो शांत रहे और पीड़ित को आराम से लेटा दे। मान लो आपके फ्रेंड्स को अगर, अगर सांप काटा है तो आप क्या करोगे, तो शांत रहना है और पीड़ित को आराम से लेटा देना है। मृत्यु के भय के विरुद्ध ठाम आश्वासन दे, तो पीड़ित को पीड़ित का मनोबल बढ़ाना है, ठीक है, उसको डराना नहीं है। और एम्बुलेंस को कॉल करना है। क्षेत्र को संकुचित करने वाली किसी भी चीज को उतार दे, जैसे कि अंगूठी, घड़ी, ठीक है। मान लो अगर आपको सांप काटता है, पैर में काटता है, तो आपको आपके जो अगर मान लो आप शूज पहने हो तो शूज को निकाल दो। अगर कहाँ पे उंगलियों में इधर उधर काटता है तो आपके पास जो भी घड़ी है या अंगूठी है उनको भी उतार दो, ठीक है। अगर हाथ को काटता है तो। यदि श्वास में विफल रहता है तो कृत्रिम श्वसन देना है। अगर मरीज को अगर आ, जो भी पीड़ित वो अगर सांस नहीं ले पा रहा है तो आप सभी को उसको मुंह से आप उसको कृत्रिम श्वास भी दे सकते हो, ठीक है, कृत्रिम श्वास भी आप मुंह से दे सकते हो। चलिए, तो इन बातों को आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्पर्श संबंधी बीमारी से बचाव पर लघु नोट लिखो। स्पर्श, ठीक है, कॉन्टैक्ट डिसीज, जो कॉन्टैक्ट से होने वाले डिसीज के ऊपर आप सभी को एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है। तो क्या लिखेंगे? रोगी, रोगी का पूर्ण पृथक्करण, और उसके बाद में रोगी और संबंधियों या कर्मचारियों के बीच में कोई सीधा व्यक्तिगत संपर्क नहीं, नहीं होना से रोग का प्रसार और रोकने में मदद, शीघ्र निदान और रोग के प्रसार को रोकने में मदद, रोगी के सभी मल मूत्र का उचित निपाटन और सभी निवारक उपाय करने के लिए परिचय, ठीक है। तो ये पॉइंट्स, ये किस क्वेश्चन का आंसर है? तो ये है स्पर्श संबंधी बीमारियां से बचाव पर लघु नोट है, ठीक है, याद रखिए। अगला क्वेश्चन है कि विभिन्न प्रकार की पट्टियों के वितरण करे या विवरण करे, ठीक है। बैंडेज के टाइप्स बताना है, टाइप्स ऑफ बैंडेज, ठीक है, types of bandage. Next question क्या है? टाइप्स ऑफ बैंडेज, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है। तो बैंडेज के कितने टाइप्स है? बी का भी कराएंगे, टेंशन ना लो कृष्णा, ठीक है, बी सर्टिफिकेट का भी कराएंगे, कुमेश भोसरे। चलिए अगला क्वेश्चन है बैंडेज के प्रकार। तो बैंडेज के कितने प्रकार है? तो इसमें सिंपल बैंडेज है, सरल पट्टी है, त्रिभुजाकार पट्टी है, छोटी पट्टी है, टी आकार की पट्टी है, फर्स्ट फील्ड है, ड्रेसिंग पट्टी है और क्रेन पट्टी, ठीक है। इंग्लिश वाले यहाँ से भी आप बैंडेज के टाइप्स याद रख सकते हो। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला तो ये क्वेश्चन आप सभी के लिए होमवर्क है, इस बात को याद रखिए। मिलाप, निम्न निम्न का मिलान करें, ठीक है, मैच मैच द फॉलोइंग, आपको जोड़ियां मिलाना है, जो कि पांच मार्क का क्वेश्चन है, ठीक है। तो मच्छर, स्टिक्स और पतंगा है, तो ये जोड़ियां आप सभी को मिलाना है, ठीक है, इनके जोड़ियां आप सभी को मिलाना है, ये आप सभी के लिए होमवर्क है, ठीक है। चलिए देख लीजिए अच्छे से, जोड़ियां मिलाना है इनके। बिल्कुल Mamta Shah, very good, Maharashtra date. अगला क्वेश्चन है, आप कैंप क्षेत्र में कैंप के दौरान कैसे साफ रखेंगे, ठीक है, आप कैंप क्षेत्र को कैंप के दौरान कैसे साफ रखोगे? जब भी आप कैंप के दौरान में जि, जिस भी कैंप में आप जाओगे तो उस कैंप के दौरान आप वहां पे कैसी साफ सफाई रखोगे, ठीक है। तो उसमें हमें कुछ पॉइंट्स लिखना है, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है। तो ये क्वेश्चन है, इसमें हम लिखेंगे यूनिट लाइन की प्रतिदिन सफाई, शौचालय स्नान कक्ष की अच्छी स्थिति, कुक या हाउसिंग डाइनिंग हॉल की साफ सफाई, वॉशिंग पॉइंट अच्छी स्थिति और सफाई होनी चाहिए, कैंप साइट में गहरे स्थानों पर पानी का भंडारण न करें, सोखने की पीठ में फेंका गया बर्बादी भोजन, और कचरे से, कचरे का निस्तारण में फेंके गए बर्बादी भोजन। तो इन सभी को हमें ध्यान में रखना है। अगर हम कैंप के दौरान या कैंप के एरिया में अगर हम स्वच्छता रखना चाहते हैं तो इन बातों के ऊपर हमें ध्यान देना है, इनकी हमें अच्छे से स्वच्छता रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अच्छे स्वास्थ्य के आवश्यक तत्व। अच्छे स्वास्थ्य के आवश्यक तत्व जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है। अच्छे स्वास्थ्य के आवश्यक तत्व, इसमें प्रतिदिन स्नान करना, संतुलन भोजन, प्रायःकाल जल्दी उठना, नियमित व्यायाम करना, छह से आठ घंटे की नींद पूरी करना, ठीक है। तो ये अच्छे स्वास्थ्य के आवश्यक तत्व है जो कि पांच मार्क के लिए पूछा गया है। तो एडवेंचर ट्रेनिंग के ऊपर क्वेश्चन है अभी। तो एडवेंचर ट्रेनिंग के ऊपर क्या क्वेश्चन है, ट्रैकिंग के लिए आवश्यक वस्तुओं के नाम लिखो, ठीक है। जब भी आप ट्रैकिंग के लिए जाओगे तो कौन कौन से आवश्यक वस्तु है जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है। एडवेंचर ट्रेनिंग के ऊपर बीस मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है, इस बात को भी याद रखिए। चलिए अगला आ, क्या है, ट्रैकिंग के लिए कौन कौन से वस्तुएं आवश्यक है, तो इसमें प्राथमिक चिकित्सा किट है, आ, साथ में सौ चटाई है, स्लीपिंग बैग है, जूते, टॉयलेटरी आइटम, मशाल और बैटरी, मार्कर और चौक, पानी, भोजन, खाना पकाने के लिए बर्तन, पर्याप्त कपड़े, टोपी, कैमरा और एक अच्छी जोड़ी, ठीक है, एक अच्छी शूज की जोड़ी। तो ये सारी चीजें जो है आप सभी को चाहिए जब आप ट्रैकिंग के लिए जाओगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, एनसीसी कैडेट द्वारा की जाने वाली पांच एडवेंचर एक्टिविटीज के नाम लिखना है। ये पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है, तो इसमें क्या एक्टिविटीज लिखेंगे, साइकिल अभियान, पर्वतारोहण, rock climbing, parasailing, para jumps, ठीक है। तो ये एनसीसी कैडेट द्वारा की जाने वाली एडवेंचर एक्टिविटीज है। चलिए अगला क्वेश्चन, तो ये आपका बहुत सारे कैडेट का एग्जाम अभी आने वाला है चार जुलाई को, तो एक रिवीजन के तौर पर ये क्लास है आप सभी को। तो क्वेश्चन पूछा है, दस सुरक्षा युक्तियां लिखो जो आपको रॉक क्लाइंबिंग से जाने के दौरान ध्यान में रखनी है, ठीक है। दस सुरक्षा युक्तियां लिखो जो आपको रॉक क्लाइंबिंग के लिए जाने के दौरान ध्यान में रखती है। तो हार्नेस को हमेशा चेक करें, गांठों को हमेशा चेक करें, हमेशा हेलमेट पहने, रस्सी और विले डिवाइसेस को हमेशा चेक करें, आ, हमेशा लंबी रस्सी का इस्तेमाल करें, जरूरत के मुताबिक उपकरण लाए, रस्सी हमेशा पैर के ऊपर रखें, सही जगह पर रस्सी क्लिप करें, हमेशा सुरक्षित एंकर का इस्तेमाल करें, ठीक है। तो जब आप रॉक क्लाइंबिंग करते हो या पर्वत पे चढ़ते हो, ठीक है, जो आपने क्रिश मूवी देखी होगी, ठीक है, क्रिश, सबसे पहला क्रिश आपने देखा होगा, क्रिश मूवी के दौरान में आ, जब वो प्रियंका चोपड़ा या जब रॉक क्लाइंबिंग करते हैं तो तो हमें रॉक क्लाइंबिंग के समय किन बातों के ऊपर ध्यान देना चाहिए, तो ये वा ये सारी बातों के ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो बेसिक वाले कोर्स में हम समझेंगे इसको, टेंशन ना लो, एक एक बेसिक चीज है बिल्कुल।
हाँ बिल्कुल, नोट्स लेना है तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। ममता, चलिए बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है इन्वायरमेंट अवेयरनेस एंड कंजर्वेशन, ठीक है, पर्यावरण जागरूकता एवं संरक्षण, जो कि ट्वेंटी मार्क्स के लिए क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। Environmental awareness and conservation twenty marks के लिए क्वेश्चन। वर्षा जल संचयन की आवश्यकता, ठीक है, तो वर्षा जल संचयन, जो भी बारिश, रेन वाटर हार्वेस्टिंग, जो भी बारिश का पानी आता है तो उसका संचयन करना क्यों जरूरी है, ठीक है, तो इसमें हम आंसर लिख सकते हैं, यह उप मिट्टी और भूजल को रिचार्ज करता है, जल स्तर को बढ़ाता है, यह बड़ी मात्रा में प्रदूषण मुक्त पेयजल बनाने में मदद करता है, वर्षा जल को बाद में उपयोग करने के लिए विशाल टैंक और तालाबों में संग्रहित किया जा सकता है, इसे भूजल पर निर्भरता कम हो, हो गई है, ठीक है। तो भाई जो भी बारिश का पानी आता है तो बारिश का पानी जब हम उसको बचाते हैं, ठीक है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग या उसका पानी का संचयन करते हैं, तो क्या उसको क्यों आवश्यकता है, क्या जरूरी है, ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स आप लिख सकते हो जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, नवीकरणीय और अनवीकरणीय संसाधन क्या है, उनके दो दो उदाहरण आपको बताना है, ठीक है। नवीकरणीय संसाधन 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 जिन्हें भौतिक, रासायनिक या यांत्रिक प्रक्रिया द्वारा नवीनीकृत या पुनः उत्पन्न किया जा सकता है, उसी को हम नवीनीकृत नवीकरणीय संसाधन कहते हैं। उदाहरण है जैसे कि सौर, पवन बिजली, जैव द्रव्यमान, भूपातीय और पवन ऊर्जा, ठीक है, ये सारे के सारे क्या है, तो नवी नवीकरणीय संसाधन है। उसके बाद में गैर नवीकरणीय संसाधन किसे कहेंगे, तो ये सं, ये ऐसे संसाधन है जो बहुत लंबे समय तक भूगर्भीय समय पर बनते हैं और जो स्वाभाविक रूप में पर्यावरण में नहीं बनते, इन संसाधनों को बनने में लाखों साल लगते हैं, ठीक है। जैसे कि पेट्रोल, डीजल, आग की लकड़ी, कोयला, ये सारे के सारे क्या है, तो ये नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेस है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा से आप क्या समझते हो, सोलर एनर्जी से आप क्या समझते हो और सौर ऊर्जा के लाभ हमें बताना है, फायदे क्या है, तो सौर ऊर्जा के क्या फायदे हैं। राहुल क्लास कब तक है? बिल्कुल अब दस दस मिनट तक क्लास चलेगी, उसके बाद बंद हो जाएगी, ठीक है। तो सौर ऊर्जा से हम क्या समझते हैं, तो सौर ऊर्जा एक नवीकरणीय ऊर्जा है जो सूर्य द्वारा विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में जारी की जाती है और सीधे सूर्य प्रकाश से एकत्रित की जाती है। और सौर ऊर्जा के फायदे क्या है, तो यह बहुता बहुतायत में हर जगह पे उपलब्ध हो जाती है, इसे भविष्य के उपयोग उपयोग के लिए विभिन्न रूपों में संग्रहित किया जा सकता है, इसके इस्तेमाल से कोई भी हादसा नहीं हो सकता है, ठीक है। तो सोलर एनर्जी क्या है, ठीक है, सौर ऊर्जा क्या है और सौर ऊर्जा के फायदे क्या है, ये क्वेश्चन पूछा था। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है ऑब्स्ट्राइकल ट्रेनिंग, ठीक है, ऑब्स्ट्राइकल ट्रेनिंग या बाधा प्रशिक्षण, पांच मार्क का क्वेश्चन है। ऑब्स्ट्राइकल ट्रेनिंग किसे कहते हैं, ठीक है, या एनसीसी कैडेट को एनसीसी कैडेट के द्वारा किए जाने वाली बाधा प्रशिक्षण के नाम आप सभी को लिखना है, ठीक है। कुछ बाधाओं के नाम लिखना है, ऑब्स्टिकल ट्रेनिंग, तो इसमें क्या नाम है, कुछ बाधाओं के नाम जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा है, जैसे कि स्ट्रेट बैलेंस है, क्लियर जंप है, गेट वॉल्ट है, जिगजैग बैलेंस है, हाई वॉल है, डबल डीच है, right hand wall, left hand wall, ramp jump और स्ट्रेट बैलेंस, ठीक है। ये सारे के सारे ऑब्स्टिकल से आप सभी इन ऑब्स्टिकल को याद रखिए, ठीक है। जय हिंद राकेश, बहुत लेट हो क्लास में आज, चलिए ठीक है, तो मिलते हैं बिल्कुल। ये सारे पॉइंट्स आप याद रखिए, हमने 2020 का सी सर्टिफिकेट का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर आज हमने आप सभी को मैंने 245 मार्क का क्वेश्चन बताया है, ठीक है। टोटल आज हमने कितने, तो 245 मार्क के पेपर हमने देखे, 245 मार्क का पूरा का पेपर आप सभी को बताया है, जिनका भी एग्जाम अभी कुछ ही दिनों में आने वाला है। तो अगर आप सभी ने वीडियो को पूरा देख लिया है तो आपको बिल्कुल पता चले चला होगा कि क्या क्वेश्चन पूछे थे 2020 में, ठीक है। तो ये 2020 का सी सर्टिफिकेट का पेपर है, आप याद रखिए, सी सर्टिफिकेट का पेपर है, सर्टिफिकेट का, ठीक है। तो अगर आप भी इन मॉडल क्वेश्चन पेपर को अगर आप परचेज करने में इंटरेस्टेड हो, ठीक है, बहुत सारे कैडेट अगर आप सभी इन मॉडल क्वेश्चन पेपर को परचेज करने में इंटरेस्टेड हो, कुछ ही दिनों में आपका एग्जाम आने वाला है, तो मैं यहाँ पे मेरा व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूँ seven three eight five two eight one zero two three, ठीक है। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर दिए नंबर है। इस व्हाट्सएप में आप सभी को हाई मिशन एनसीसी इस तरीके से एक मैसेज भेजना है, ठीक है। अगर आप इस कोर्स को परचेज करना चाहते हो तो आप इस व्हाट्सएप पे हाई मिशन एनसीसी मैसेज कर सकते हो। और जो भी मैं आज पढ़ा रहा हूँ आपको, जो 2020 का जो ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, वो क्वेश्चन पेपर भी मैं इस आप सभी को इन मॉडल क्वेश्चन पेपर के साथ आज ये जो पेपर है ये पढ़ा है वो भी पेपर मैं भेज दूंगा, ठीक है, इस कोर्स में। और जो हमारे जिन्होंने कोर्स को परचेज किया है तो ये आपके व्हाट्सएप ग्रुप में मैं तुरंत भेज दूंगा, ठीक है, पेपर। तो चलिए भाई, क्या चल रहा है आपके चार्ट्स में, क्या चल रहा है चार्ट बॉक्स में? चलिए, आपका पेपर कब होने वाला है सभी कैडेट्स मुझे बता दो चार्ट बॉक्स में, आपका पेपर कब होने वाला है, आपका पेपर कब होने वाला है? सभी कैडेट्स बता दो पेपर कब होने वाला है आपका। ओके, चलिए बहुत बढ़िया एवरीवन। सर फेब में होने वाला है। अच्छा जादव सौरभ विश्वजीत तीन जुलाई को, मतलब आपके पास चार या पाँच दिन है। सर झारखंड का कोई क्वेश्चन होगा। राकेश सबसे ओल्ड कैडेट हम हैं क्या? सर मेरा पंद्रह को है राज, अच्छा पंद्रह को राजस्थान वालों को पंद्रह को है। योगेश तिवारी, ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। सतीश पंकज सभी के चार्ट्स पढ़ रहा हूँ, ठीक है। तो बिल्कुल मिलते हैं कल वाली क्लास में, कल जो चलेगी कल वाली क्लास में मिलेंगे, ठीक है। कल स्पेशलाइज्ड सिलेबस के ऊपर चलेगी। कल जो है कल रात बजे, कल जो है रात को चलेगी क्लास, कल रात एट पी एम क्लास चलेगी, ठीक है, रात को आठ बजे, या वैसे मैं बता दूंगा कल रात सात या आठ बजे, ठीक है, सात बजे चलाएंगे, ठीक है। कल की क्लास जो है सात बजे चलेगी, कल की क्लास सेवन पी एम चलेगी, ठीक है, याद रखिए कल की क्लास सात बजे चलेगी, ठीक है। कल हमारा स्पेशलाइज्ड सिलेबस डिस्कस करेंगे, स्पेशलाइज्ड स्पेशलाइज्ड सिलेबस के ऊपर कल की क्लास चलेगी। तो जिन्होंने पूरा वीडियो नहीं देखा है एक बार पूरा वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है अगर आप इस साल Exam देने वाले हो सी का तो हो सकता है यही क्वेश्चन आपके Exam में आ, आ भी जाए, ठीक है। तो चलिए बिल्कुल मिलते हैं कल वाली क्लास में। जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है एक बार लाइक बटन भी दबा दीजिए। कल सात बजे चलेगी क्लास, इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। तो चलिए बिल्कुल मिलते हैं कल वाली क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा अलविदा, और आप सभी को गुड नाइट। आपका कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता है दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।